हेलो फ्रेंट से स्टोरेज के सब्सक्राइब का स्वागत है और आज मेरे के लिए हिंदी से इंप्रेंट कोईशन यह हमारी इंप्रेंट कोईशन की पार्ट 22 सीज है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इसके साथ साथ अब हमाने केडमी जूड़ चुके तो आप हमें अन गशन आते हैं जो आपके विल्कुल भी गरत नहीं हो सकते तो इसके लिए आपको इस गद्यांस को पहले केरफुली पढ़ना है और उसके बाद इसको पढ़कर के आपको आंसर देने हैं तो चली यहां पर गद्यांस दिया गया है हम इसको पढ़ते हैं और देखते हैं किस या बोली कहलाते हैं प्राय सभी सुतंतर देशों की अपनी अपनी भासाई हैं राष्टे असमिता की दिश्टी से भी ऐसा हो नावश्यक है साथ ही स्थानिय बोलियों का भी अपना अलग महतव है सबसे सुगम सरल भाववयक्ति मात्रभासा का ही संभव है मात्र भांसा व्यक्ति को जनम से मिलने वाली विरासत है अन्य भांसाएं अर्जित भांसाएं होती है जो अभ्यास द्वारत सीखी जाती है अपनी मात्र भासा द्वारा जितनी सहस्ता से भावव्यक्त किया जा सकता है वैसा सहज सामर्त किसी अन्य अर्जित भासा से नहीं होता राष्ट्र की एकता और पारस्परिक विचार विनमय की सुविधा के लिए राष्ट्र भासा की आवशकता में किसी को भी संदेग नहीं हो सकता सभी राष्ट्र और राष्ट्र भासा को सम्मान देते हैं और ब्यवार में लाते हैं संद्र भारत में भी हमें अपनी भासाओं को अपनाना चाहिए राष्टिय गौरव और स्वाज़वान के लिए यह आवश्यक है ठीक वैसे ही जैसे राष्ट ध्वज और राष्ट गान तो देखें दोसे पकार से हमने यह कद्यांस पड़ा अब इससे चलते हैं कोशन क्या क पूच जाता है तो पहला यहाँ पे पूचा गया वाणी मनुष्यक को प्राप्त इससवर का सबसे बड़ा वरदान है क्योंकि यहां पे देगए इससे वह बिचारों को सल्दा से आधन पर कर सकता है संगीत का अन दे सकता है प्रेम का ज्यार कर सकता है या साहित जर्जन क कर सकता है तो यहां पर इसका सही अंसर होगा वो क्या होगा तो वह कि इससे वह मस्तर तक सब्त उतार्ख होते हैं माक के दूद के साथ सब्यक्तिक की संस्कायर में होती है या फिर मात्र भासा का सब्द को स्वियापक होता है तो इसका सही अंसर क्या होगा तो इसका होगा जो यहाँ पर सही अंसर होगा वो होगा यहाँ पर कि मा के दूद के साथ व्यक्ति के संस्कार में होती है है नश्टकुषन य Carne मतरभासा द्वारा भावावयक्ति सरल का समवरधन आवश्यक है तो यहां पर नश्चन के लिए बहुत बॉलियों की विकास के इन सकत साहित्या की रचना के लिए तो मात जो रश्ट भांसा इसका समर्दन आवश्यक होचा है क्योंकि या क्योंकि इसके लिए क्या होता है क्योंकि राश्टी हसमेता हुआ स्वाइबान के लिए आवश्यक है नेस्ट कोशन है पर राष्ट्र भांसा होने के लिए आवश्या खेकी हुआ भांसा देश के अभिजाते वर की भांसा हो व्याकरन सम्मत भांसा हो कोई सास्त्रे भांसा हो या अधिसंग के आबादी के ब्यवार और पठन पातन की भांसा हो कि रस्खान नेश्ट कुछन आप प्रिय परवास सरल का ब रचना है इसमें कुल कितने सरग है तो इसमें कुल सत्रह सरग है नेश्ट कुछन आपे दो राहा समय की रत का गरगर नाद सुनो सिहांसन खाली करो की जनता आती है और फिल पंतियों में किसकी रचना से उद्गरित किया गया है तो यह किसकी रचना है तो यह जो रचना दी गई है यह रामधारी सिंग दिन कर किया है नेश्ट कुछन आपे सुमितर नंदर पंत को किस कृति के लिए उन्हें ग्यानपिट पुसकार दिया गया था यह प्रदान किया गया तो यह बहुत ही इंपोलेट कुछन है दोस्तों यह कई बार ट्रेट में रिपीट हो चुगा है यह प्रिवेसर के जो ट्रेट हुआ था तो यह किस के लिए इस सुमितर नंदर बंत को ग्यानपिट पुसकार मिला तो यह मिला था चितंबरा के लिए नेश्ट कुछन है आपे रमनियार्थ प्रतिपादा का सब्द कावियम किस आचारे का कथन है तो यह जो कथन दिया गया था यह पंडित राज जगनात के द्वारा दिया गया नेस्ट कुछन है पर काल करम के अनुसार निम्रिखित कभियों का सही अनुकरम क्या है तो ये भी देखे दोस्तों इस प्रकार का कोईशन जो है वो टेट में 2017 में भी रिपीट हो चुका है तो कौन सा काल करम सही है तो वो है यहाँ पर पहले पर साथ फिर निराला फिर पांत फिर महादेवी वर्मा नेस्ट कुछन यहाँ पर निम्रिखित में से कौन सा सब्द देशाज है तो देखे दोस्तों जो हमारे देश में प्राचिन समय से चला रहा है उससे देशाज कहते हैं तो यहाँ पर हम देखे तो कौन सा देशाज है तो वह लोटा लोटा जो है वो देशत सब्द है नेस्ट कुशन आपे व्याकरण में प्राव विसेशन किसे कहते हैं तो देखे दोसे जो प्राव विसेशन होते हैं वी विसेशन की जो विसेशता बताता है उसे प्राव विसेशन कहते हैं जैसे हमने कहा कि यह राधा तेज दोड़ती है तो ये तो हो गया विसेशन लेकिन हमने इसमें जोड़ दिया कि राधा बहुत तेज जोड़ दिया तो बहुत क्या हो गया विसेशन की विसेश्टवदार है तो वह हो गया प्राविसेशन ठीक है तो इस प्रकार से विसेशन की विसेश्टवदाते है उस लों से करमधार है समास की सब्द में है यहां पे दिक नियम का संभंध है वो किससे है तो वहाँ यहां पर ध्वानि भी ज्ञान से और सौरसक्षत पत्रिका है यह जो वर निकाली गए थी महाबीर परसाद दीवेधी के दवारा है नेस्ट कुशन अब भगवती चरण वर्मा का पर्सेद उपनियास है तो भगवती चरण वर्मा का जो पर्सेद जो पनियास है चित्र लेखा नेश्टे आपे निम्र कितमे से कौन तार सब्तक के कभी नहीं है तो तार सब्तक के कभी कौन से यहां पे नहीं है तो वह हैं केदारनाथ अगरवाल नेश्टे आपे राग दरवारी के लेखक हैं तो यह भी बहुत important कुछ है नहीं यह भी repeat हो चुका एक जाम में तो जो राग दरवारी के जो लेखक हैं उनका नाम है स्रीलाल सुकला आचारी राम कृष्ट सुकल मूलता थे तो जो आचारी राम कृष्णो सुकल थे यह मूलता क्या थे तो यह थे समालोचक पवन सब्द में कौन सी संदी है तो देखी दोस्तों जो पवन है इसमें कौन संदी है तो इसमें आयादी संदी है और देखी दोस्तों हमने संदी के लिए अलग ट्रिक बनाई है हमारे आपने अगर हिंदी के अभी तक पीसेस वारे नोटस नहीं देखें तो आप वहाँ पे देज सकते हैं वहां हमने हिंदी की सभी पार्ट करवा दिया है और संदी भी कराई है हमने संदी डिटील में भी और ट्रिक के साथ दोनों करवाई है तो ट्रिक में हमने बता रखा है कि जिसमें अगर बड़ा A, बड़ी E, बड़ा हुआ था तो वहां पर संदी होती है जहाँ पर आपको किवल उपर एक मातरा दिखाई दी वहाँ पर गुण संदी होती है और जहाँ पर किसी में भी जैसे सदी हो गया कोई भी हो गया जिसमें दो मातरां दिखाई देती है वहाँ पर ब्रिदी संदी होती है और जहां पर आधे अक्षर दिखाए दें जैसे नियून हो गया स्वच हो गया तो इसमें आधे अक्षर होते हैं तो वहां पर यहां संदी होती है और जहां पर कोई भी उपर अक्षर ना आए कोई भी मात्रा ना आए तो उसमें क्या होती है आयाधी संदी होती है जैसे आप को अगर हिंदिय को अच्छे से जानना है तो आप हमारी प्ले लिश्ट में जा करके और पीसे स्थान जहां तुम रहते हो बहुत अच्छा है कि अच्छे साफ में जा खरके हैं तो आप करके हैं और आरे बहां सा तो हिंदी जुआ है यही राजvat Вас यहë नेस्ट कुशन या पे तूट चाप नहीं जुरे रिषाने का भावर्थ है तो तूट चाप नहीं जुरे रिषाने का अर्थ क्या होगा तो वह होगा नुकसान होने पर कुरूद नहीं करना नेस्ट या पे रहीमन जो गती दीप की कुल कपूत गती सोय बारे उजियारों लगे बड़े अंधेरों होई तो यह बहुत इंपोरेंट कुशन है और यह जो अलंकार है यह भी कई बारे जाम में रिपीट हो चुका है तो इसका जो सही अंसर है कौन सा अलंकार होगा तो इस हमने बेंजन स्वार सबको बहुत ही अच्छी त्रिक से बताया हुआ है तो अगर आप एक बार देखते हैं तो आप इनको किसी को भी भूल नहीं पाएंगे तो एक और मेरा कहना है कि एक बार आप जरूर देख लें तो यहां पर मुर्धनी बेंजन पूछा गया है तो कौ नहीं सही दिया गया है हर यहां tapas sanyia 6C8 से पूछी जाता है को यह सही दिया गया है देखिए दूस्तों ही कई भार रिपीट हो चुका है तो यहां पर अंकी मतर वैक और यह सैयर मना सबन कर दो कौसल है तो कौन कौन से है तो वो है बोलना और लिखना नेस्ट कुश्चन है यहाँ पर निम्लिकित में से कौन सा सब्द वान का प्रयाय है तो वान का जो प्रयाय होगा वो कौन सा होगा तो वोगा नाराच और लास्ट कोईशन है यहाँ पे संपन सब्द का विलोम चांट कर रिक्तिस्तान की पूरति कीजिए संपन व्यक्ति की तो यहाँ पे क्या आएगा इसका विलोम चांट ना है आपको तो संपन काता वीपन, संपन व्यक्तिक वीपन की व्यवस्ता नहीं समझ सकता तो यहाँ पर फोर्द आफसन सही दिया गया है तो देखें तोस्तों इस पर कार साजान में हिंदी के तीस इंपरेंट कुशन किये आपको मारे वीडियो कैसी लगी इसके पर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सेर कीजिए